मारा बहुत बहुत आसीस और आसिरवाद है कि यह कंपनी जैसे 50 वर्स का समय पूरा किया अपने विकास में, अपने उत्थान में और अपने प्रचार और प्रसार में यह आगे और बढ़ती जाए मेरा अपना जिन्दगी का शुरुवात इसी स्टीलबट परिवार के साथ हुआ मैं वो पल भूली नहीं सकता जब मैंने बहुत छोटी सी सप्लाई के लिए मतलब ओडर के लिए मैंके पैस पहली बार आया और मुझे इनो बहुत डिसकरेज किया कि आप कैसे करेंगे आप नहीं कर पाएंगे बहुत जादा इसकरेज करेंगे गाद फिर मुझे बुलता ही नहीं वो पल किजा मुझे रे कपूर साब नहीं आप यहाँ पास हो गए और उनने मुझे बहुत चोटा सा और दिया वो और करने के बाद में शायद में पीछे मुड करने में बेड़ा I would like to congratulate Steelbird Group on their Golden Jubilee and I would like to also wish Manav and Pankaj all the very best they are not only in their auto but also in their non-auto ventures which is very very promising I wish them very successful in the next 50 years I'm very happy to know that Steelbird is celebrating 50 years of its existence and growth in this industry Steelbird has been associated with Escorts Limited and particularly Escorts Auto Products business for many years and has been a very worthy supplier of quality rubber components on behalf of Escorts and on my personal behalf all the very best for the next 50 years In 2007, I joined as a distributor and after that, the business that we have done and in which way we have seen changes in the company there were also Marblous, Pankajji, Manav Ji Manav, it was a complete change that everything has changed here everything has changed here it was a lot of different it was a little typical but the experience was very good स्टीलडड़ गपार्भाण और वेपारीक सुंबंद हैं पचास वर्ष पूरे करना है कि अपने आम में बहुत अहमियत रखता है वेपार में विशिज कर किए वेपार में बहुत अपन डाउन आते हैं लेकिन ये इनकी प्रगति के लिए बहुत ही सुंदर उधारन है हम जुआओं के लिए पहनर सोत रहे हैं स्टीलबड की पचासवी वर्ष काड़ पर मेरी हार्दी शुप कामना है कि स्टीलबड एक ऐसी कंपनी है जो इतने फेर तरीके से इतने सालों से बिजनस को कर रही है और इस कंपनी के साथ जो भी व्यक्ति जुड़ा है उस व्यक्ति स्टीलबड, इंटनेशनल के, रमेज जी, मानव जी, पंकर जी, शबको बधाई देता हूं को डेलेशन कर देविं अकून कान इतनने कान्व स्तिए TI लोला स्て यिर पुछ करपे भी हम तुमने का स्टेबुवाल क्या लाची हगा हैth इ स्टिए निवाल इस भी न Warum कर दोछने कि युछ कौरावली इस स्क्टी निउनник यॉ पिर द hopanoने कर दिया स्टेपलय की cud जो मेरको सबसे अच्छा लगता है रमेश जी के साथ काम करना, उनकी सिस्टेमेटिक और केरिंग अप्रोच टू वर्क, कि टेक्स केर ओफ एवरिबड़ी इंट्रेस्ट मैं पूरे स्टीलवर्ड परिवार को, रमेश जी को, पंकच को, मानव को और स्टीलवर्ड टीम को बहुत बहुत बदाई देता हूं। स्टीलवर्ड इंटरनेशनल जिनों ने अपने पचास वर्ष पूरे कर दी हैं और अपने पिछले पचास वर्षों में एक शिगर तक एड़स्टी पहुंची है, उसके लिए बहुत बहुत शुप कामनाएं और बदाई। बहुत बहुत शुप कामनाएं इस संस्थान को जेता हूं कि यह और समर्धी करें और अपने जो उनके डीलर्स हैं, ग्राक हैं, उनकी जो मनुक कांच्छाएं हैं वो पूर्ती करें। यह 50 साल जिस तरह से इन्होंने तरक्की किया हैं, आने वाले 50 सालों में पूरी संस्था और सेशन की तरफ से, मेंबर्स की तरफ से, मैं चाहूंगा इससे यादर तरक्की करें और बढ़ें। We would like to congratulate Steelbird on their golden jubilee for achieving 50 years of successful 50 years and we would like to definitely be the part for next 50 years with Steelbird and we wish them all the very best for next 50 years. On this joyous occasion, I congratulate Manav Ji and his team once again and we just hope that we have the pleasure of supporting them in their future business ventures as we go along. अपनी के साथ मेरे जो सुरुवात से ही अनवव रहा है, बहुत सुखा दनवव रहा है और कमपनी को जहां पर भी मुझे जरूवत पड़ी है, कमपनी ने मुझे पूरी तरीके से जह सपोर्ट किया है, जिसकी वज़े से आज मैं बहुत ही अच्छी स्टांग पोजिशन म मेरा दिली में अपना मकान है, अपनी फेमली पूरी फेमली है, और हुजिए पूरी फेमली पूरी जो केुगिके से देग्ण है हमें कमपनी को में सुभ कामटाय देता हूं कि हमारी कम्पनी दिन डिन तरःक ही करेक् belang. और शुछ ओड प्लिट कर देट आ गूद प्लिट शवालत ने अप्लिट शवाल इर्बाट अट शवालु आप वट गाला गुड़ लिएप्लाय को डूप टूब डिखिव कि अग्कि अगाइड बाट गूंत पूर खाइड बाट वोट माईंट अप्लिट कर अफ्ट कर वि मैं सन 1985, फरवरी 1985 में यहाई, मेरा यहां बहुत ही अच्छा एक्सपीरिंस रहा, इतना अच्छा टाइम मेरा पास हुआ, मैं बयान नी कर सकती, मेरे बेटे की शादी थी, तो मैं यहां काम कर रही थी, तो मेरे को रमेश जी ने आखे का तू यहां क्या कर रही है, जा तेरे मेरे बेटे की शादी है, तू यहां क्या कर रही है, महां जाके अरेंज कर रही है, मेरे बेटे कहते हैं कहते हैं कही बारी की ममी अब तुम मत छोड़ दो, तो मैं कहते हैं नहीं मुझे यहां इतना प्यार मिला है, इतना मेरा मन नी करता है, मतलब मैं इतनी वहां हो चुकी यह तमन्ना है कि मैं जब तक डाइमंड जूली हो तक अपनी कमटी में यहां पर ही ताहूं